Hello guys, welcome to Easy Apply. Guys, this video is all about Google Apprenticeship program. So इस Apprenticeship में तीन डोमेन्स इस बार ली गई है। इसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नहीं है, सिर्फ तीन ही डोमेन्स इस बार लिए जा रही हैं, जो कि Data Analytics और Digital Marketing और Project Management. सो इन तीनों में आपने अगर इन तीनों में से किसी में भी रजिस्टर किया है, कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो मोर देन वन यानी कि दो या तीन में भी रजिस्टर किया है, जिनको दो इन्विटेशन मेल आई है, दो डोमेन के लिए मेल आई है, तो उनको दोनों टेस्ट देना चाहिए या नहीं देना चाहिए और कैसे आप इसको क्रैक कर सकते हैं, या फिर 25 दिसंबर को जिन्होंने टेस्ट दिया है उनको अगर कोई मेल नहीं आई है रिजेक्शन, सिलेक्शन या फेस टू फेस राउंड की, तो उनके बारे में सारी चीज़ें मैं डिस्कस करने वाला हूँ। और जिनको आई ही नहीं इन्विटेशन, टेस्ट इन्विटेशन, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं डिस्कस करूँगा इस वीडियो में। सो पहले स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को कि जिनको अभी टेस्ट इन्विटेशन आ गई है, पहले उनकी बात करते हैं। तो जिनको टेस्ट इन्विटेशन आ गई है तो इन्विटेशन में आपको चैलेंज आईडी मिल जाती है, और अगर आपको अभी तक पास की नहीं मिली है, पास की अभी आज 12th जनवरी है तो आपको आज ही मिल गई होगी या फिर थर्टीएथ जन को मॉर्निंग में मिल जाएगी। तो पास की आपको कोई दिक्कत नहीं है, और पास की के साथ साथ आपको उसमें application की लिंक मिल जाएगी, तो आप अपने टेस्ट को लॉन्च कर सकते हैं with the help of challenge ID and pass key. So उसमें आपको ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और मैं बता दूं नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो होंगे वो आपके ट्वेल्व टू फोर्टीन होंगे। अभी ये जब टेस्ट लॉन्च होता है उसमें कंफर्म होती है चीज़ें, तो ट्वेल्व टू फोर्टीन, आप फोर्टीन रख लो, फोर्टीन क्वेश्चन होंगे और टाइम ड्यूरेशन आपका थर्टीन मिनट का। और इसके जो सिलेबस है वो है problem solving and cognitive ability, यानी कि रीजनिंग वगैरह रहेगी। सो आपको इस पर ध्यान देना है। तो ये चीज़ें आपको। और फिर बात करते हैं हम कट ऑफ की और सिलेक्शन की। तो कट ऑफ सिलेक्शन आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ चौदह क्वेश्चन यानी कि सारे क्वेश्चन आपने अपने हिसाब से करेक्ट करे हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का है। तो मैं बता दूं इसमें कोई कट ऑफ नहीं होता। आ, ये अगर मैं सिर्फ टेस्ट की बात करूं तो चौदह क्वेश्चन के सही आंसर देने वाले भी रिजेक्ट होते हैं। तो अगर आपने चौदह के चौदह क्वेश्चन सही सही किए हैं तभी आप रिजेक्ट हो सकते हैं। ये बहुत अजीब सी बात है but it's a fact. So ये होता इसलिए है क्योंकि ये सिर्फ आपको आपकी नॉलेज मेज़र करने के लिए टेस्ट ली जाती है, और जो मेन रोल होता है आपके रिज्यूमे का होता है, आपके cover letter का होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन जिन्होंने cover letter ऐड नहीं करा हुआ है, तो उनका भी सिलेक्शन होता है, बट उनका जो प्रोफाइल है, उनकी जो रिज्यूमे है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। सो ओवरऑल परफॉर्मेंस ली जाती है, ओवरऑल you know knowledge देखा जाता है आपके उस पर्टिकुलर फील्ड में कितनी नॉलेज है, आपने कितना कुछ किया हुआ है, कोई आपने सर्टिफिकेशन किया है या फिर कुछ कोई प्रोजेक्ट्स में आपने कुछ वैसा यूज़ किया हुआ है। लाइक अगर मैं बात करूँ Data Analytics की, तो अगर आप कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो Data Analytics के लिए अप्लाई कर कर रखा हुआ है, लेकिन उन्होंने कोई कोर्स नहीं किया, कुछ उस, उनके रिज्यूमे में कुछ मेंशन ही नहीं है Data Analytics की, तो वो तो रिजेक्ट होने ही होने हैं उनको। तो वो चौदह के चौदह आंसर कर दें सही तो भी आप उनको नहीं होगा सिलेक्शन। तो ये सारी चीज़ें हैं कि आपको अगर उस पर्टिकुलर फील्ड की, उस पर्टिकुलर डोमेन की नॉलेज है तभी आप सेलेक्ट होंगे। तो कट ऑफ को लेकर के कोई इस मिथ में मत रहना कि अरे मेरे दो क्वेश्चन छूट गए या नहीं हो पाए या चौदह के चौदह मैंने कर दिए तो मेरा सिलेक्शन पक्का है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। तो अगर आपका रिज्यूमे है सही और आपने अच्छा परफॉर्म किया, और सबसे बड़ी चीज़ ये चीज़ और होती है कि आपने टेस्ट को कैसे सबमिट करा है, आपने टेस्ट को कैसे पार्टिसिपेट किया पूरे टाइम ड्यूरेशन में, यानी कि आपने नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जितने भी करे हो, अगर उसमें आपने रिपीट करा है कि मैंने एक बार ये क्वेश्चन सॉल्व किया, फिर उसके बाद चीटिंग, ऐसे चीटिंग करने वालों के साथ होता है कि अभी ये आंसर किया, फिर कहीं से ये आंसर मिल गया, ये तो ये आंसर बदल दिया, फिर आप विजिट कर रहे हैं बार बार क्वेश्चंस को और आंसर चेंज कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें प्रॉक्टर्ड नहीं है, तो इसलिए मॉनिटर करी जाती है, क्योंकि ये टेस्ट प्रॉक्टर्ड नहीं है, आपको कोई वेबकैम कोई माइक्रोफोन नहीं होता है। और क्वेश्चन पहले रिपीट्स भी होते थे, लेकिन अब बहुत कम रिपीट होते हैं, बट रिपीट होने के चांसेस हैं। तो अगर आपने प्रीवियस जो टेस्ट है उनके क्वेश्चंस को सॉल्व करा है तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको क्वेश्चंस मिल जाएं और आप सॉल्व कर पाएंगे। और मैं बात करता हूँ टेस्ट लिंक की, तो टेस्ट लिंक जो है आपको दिख जाएगा जब आपको पास की मिलेगी, तो पास की के नीचे आपको एक ब्लू कलर का बटन मिलेगा, उस पर हेयर पे क्लिक करना है, आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पोर्टल पे, जहाँ आप अपनी चैलेंज आईडी और पास की डाल के आप इसको लॉन्च कर सकते हैं, टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है, ये इनविटेशन के बाद आपको रजिस्टर करना पड़ता है एक बार फिर से, तो आपने अगर रजिस्टर नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन फर्स्ट पे क्लिक करके रजिस्टर कर लेना, फिर उसके बाद हेयर पे क्लिक करके आप टेस्ट को लॉन्च कर सकते हैं। और बात करते हैं नेक्स्ट राउंड की। नेक्स्ट राउंड की बात करें तो अगर आप क्वालिफाई करते हो इसको तो नेक्स्ट राउंड आपका टेलीफोनिक होगा और एफ टू एफ के एक दो राउंड होंगे, तो ये दो राउंड होंगे। और मैं टेलीफोनिक राउंड के लिए एक चीज़ मैं बता दूं कि कई बार ऐसा होता है कि आपको शेड्यूल बुक करने के लिए मेल आती है कि आप शेड्यूल बुक कर लो और उस टाइम ड्यूरेशन पे, उस शेड्यूल पे आपको कॉल रिसीव होगी। और कई बार ऐसा होता है कि डायरेक्ट आपको कॉल कर दी जाती है, आपको कोई मेल नहीं आएगा, डायरेक्ट आपको रिक्रूटर कॉल कर देगा। तो ये होता है रिक्रूटर के अवेलेबिलिटी पे या रिक्रूटर कैसे वो अपना आ, काम पूरा करता है। तो वो रिक्रूटर चाहे तो आपको मेल कर सकता है, चाहे आपको डायरेक्टली कॉल कर सकता है। तो अगर आप अननोन नंबर्स नहीं उठाते हो टेस्ट देने के बाद तो ये आपकी लॉस हो जाएगी, क्योंकि ऐसे पिछली बार हुआ है। ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को टेस्ट देने वाले कुछ एप्लीकेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अननोन नंबर रिसीव नहीं करा, फिर ऐसा फिर उनको मेल करना पड़ा, कई सारी चीज़ें दिक्कतें हुई। तो अगर आप टेस्ट देने के बाद कोई और मेक श्योर कि आपके फ़ोन में इनकमिंग हो, हैं तो अवेलेबल आप हर तरीके से रहेंगे तो ज़्यादा चीज़ें अच्छी हो जाएंगी और कोई मिस्टेक नहीं करेंगे, कोई चीटिंग नहीं करेंगे, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी है। अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स की कि आपको कैसे टेस्ट देना है। ये सारी चीज़ें मुझे लगता है कि जितनी क्वेरीज आई हैं मैंने उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर दी हैं। कुछ क्वेरीज रह जाती हैं वो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हो। अ, अभी बात करते हैं कि कैसे आपको पार्टिसिपेट करना है, इंपॉर्टेंट थिंग क्या होंगी कि आपको ये टेस्ट पार्टिसिपेट कैसे करना है। तो सबसे पहला काम कि आपको जो टेस्ट लॉन्च करना है वो इनकॉग्निटो मोड में लॉन्च करना है। ये टेस्ट के लिए एकदम ऐसा है नहीं कि उस गूगल ने मेंशन करा होगा कि आपको इनकॉग्निटो मोड में ही टेस्ट देनी है। ये मैं मैं बता रहा हूँ क्योंकि जो भी आपके पॉपअप्स होंगे, जो भी आपकी कैश मेमोरी होगी, जो भी टेम्प्रेरी थिंग्स होंगी ब्राउज़र की, वो सारी चीज़ें डिस्टर्ब नहीं करेंगी। आपके जो भी थर्ड पार्टी ऐप्स हैं वो आप ब्लॉक कर दो, वो उसके नोटिफिकेशंस नहीं आने चाहिए। गलती से कोई नोटिफिकेशन आया आपका टेस्ट जो है नेगेटिव मार्क होगा तो आप रिजेक्ट हो सकते हैं। ये सारी चीज़ें ध्यान में रखना है। सारे थर्ड पार्टी ऐप जो आपने इंस्टॉल कर रखे हुए होंगे अपने लैपटॉप में, आपने व्हाट्सएप, Telegram कुछ तो इंस्टॉल कर रखा होगा, वो सारे आपको ऑफ करने हैं और ब्राउज़र के नोटिफिकेशंस ऑफ करने हैं, कोई दूसरा टैब नहीं ओपन होना चाहिए। जो बैकग्राउंड में चीज़ें चलती हैं वो आप इनकॉग्निटो में जब यूज़ करेंगे वो सारी चीज़ें आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। बट पर्सनली आप ऐसी चीज़ें जो कर सकते हो जो थर्ड पार्टी ऐप वाले वो सारे ब्लॉक करने हैं। एक चीज़ और बता दें कि आप अपने मोबाइल को हॉटस्पॉट यूज़ करके आप टेस्ट दे सकते हो, बट मेक श्योर कि आपका इंटरनेट एकदम फ्लुएंटली चलता रहे, कोई ब्रेकडाउन ना हो। तो ये आपको चीज़ें ध्यान में रखनी है। और कोई चीटिंग, कोई चैट जीपीटी मत यूज़ करिए आप। चैट जीपीटी जिन्होंने यूज़ किया वो रिजेक्ट ही हुए हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं कि बहुत सारे एप्लीकेंट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने प्रैक्टिस नहीं करी हुई होती है या फिर उनको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं होता, तो वो क्या करते हैं कि ग्रुप पे आंसर आते हैं तो वो उसी आंसर पे टिक कर करके फाइनल कर देते हैं, उनको लगता है कि मेरा टेस्ट बहुत अच्छा हो गया। तो ये सारी चीज़ें बहुत बेकार हैं, तो इससे आप रिजेक्ट ही होंगे, क्योंकि जो भी क्वेश्चन आते हैं उसमें पहली बात तो ऑप्शन जो रहते हैं वो जंबल फॉर्म में रहते हैं, तो वो आपको गलत मार्क हो जाएंगे। और जो ग्रुप में आंसर आते हैं वो करेक्ट हैं इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि आप ही लोगों में से कुछ एप्लीकेंट्स होंगे जो आंसर कर रहे होंगे, ज़रूरी नहीं है कि वो सही आंसर कर रहे हैं। मैं आंसर नहीं करता हूँ। और एक चीज़ और मैं बता दूँ, जो सोल्यूशन के लिए मुझे डीएम करते हैं, सोल्यूशन के लिए मैसेज करते हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ भाई प्लीज़ मुझे सोल्यूशन के लिए मत पूछो ना, गाइडेंस या और सारी चीज़ें या तुम्हारा एफर्ट मुझे अगर अच्छा लग गया तो मैं एकदम हर सब कुछ कर, करता हूँ भाई। बट ये नहीं कि तुम भाई सीधे सीधे आके मुझे कह दो भाई वो पीडीएफ है क्या तुम्हारे पास, भेज दो, सोल्यूशन भेज दोगे क्या प्लीज़, ये है बहुत अच्छी है भाई सोल्यूशन क्यों, थोड़ी तो प्रैक्टिस कर लो, थोड़ा प्रैक्टिस कर लो, ये टेस्ट क्रैक करना बहुत ज़्यादा ईजी है। सो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और मैं बता दूं कि जो आपको कांटेक्ट को लेकर के दिक्कतें आती हैं, कांटेक्ट नहीं कर पाते हो, तो ये रही कांटेक्ट की डिटेल, आप कांटेक्ट कर सकते हो मुझे। यहाँ पे आप देख लो, ये आईडी है मेरी, वहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हो मुझे। और जो भी दिक्कतें होंगी अब मैं आपको गाइड करता रहूँगा। एक चीज़ मैं बता दूँ कि एक चीज़ छूट गई जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, रिज्यूमे का लिंक जो है वो जब भी आप मुझे डीएम करो या मैसेज करो ना, तो मुझे रिज्यूमे का लिंक भेज दो, क्योंकि जब आप application फॉर्म भर रहे होते हो तो वहाँ पे आपको रिज्यूमे अपलोड नहीं करना होता है, ड्राइव की लिंक अपलोड करनी होती है। तो बहुत सारे एप्लीकेंट ऐसे होते हैं जिन्होंने अपनी लिंक तो अपलोड कर दी है बट उसको विजिबल नहीं किया है। तो ये चीज़ चेक करने के लिए आप मुझे लिंक भेज देना, जब भी मुझे मैसेज करना, स्क्रीनशॉट, अपने टेस्ट का इन्विटेशन एंड रिज्यूमे, और ये सारी चीज़ें मुझे पहले भेज करके तब अपना कंसर्न भेज देना तुरंत के तुरंत। ये नहीं कि हाय हेलो करके फिर वेट कर रहे हो कि मैं रिस्पॉन्स करूँ फिर अपना कंसर्न बताओगे, क्वेरी बताओगे, नहीं, अपना क्वेरी ड्रॉप कर दो। जैसे मैं मैसेज देखता हूँ मैं तुरंत आपको रिप्लाई करूँगा, तुरंत आपको पता चल जाएगा कि हाँ आपका मैसेज रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो गया है या ऐसा कुछ। एक चीज़ मैं बता दूँ सबसे लास्ट में, जो जिनको टेस्ट इनविटेशन नहीं आई है तो मैं आप मुझे तुरंत डीएम करें अपने स्क्रीनशॉट, जो आपकी application की स्टेटस है, आप अपना लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद करियर पेज पे गूगल के जो भी आपका स्टेटस है वो सबमिटेड है, फॉरवर्डेड है, रिजेक्टेड है, जो भी है वो आप मुझे मैसेज करें।
स्क्रीनशॉट के साथ रिज्यूमे भी आप अपना मुझे भेजें और फिर देखते हैं क्या कर सकते हैं। और उनको अच्छा, कल का टेस्ट तो मुश्किल है जिनको टेस्ट इन्विटेशन नहीं आई है, तो तेरह जनवरी का टेस्ट उनके लिए मुश्किल है, बट आगे टेस्ट हो सकते हैं। तो मैं देखना चाहूँगा हो सकता है पहली बात आप एक बार और चेक कर लेना ईमेल अपना, स्पैम फोल्डर और जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं सारी के सारे फोल्डर्स जो होते हैं वो अपना मेल पे चेक कर लेना। एंड फिर आओ मुझे पर ये तुरंत के तुरंत मुझे डीएम करो और तुरंत आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। देखते हैं क्या हो सकता है। So wish you all the very best guys for you know test. और जो भी आपकी क्वेरीज रह गई हैं वो मुझे तुरंत के तुरंत मैसेज करना। और अभी आगे आने वाली चीज़ों में, आगे आने वाले राउंड में आपको दिक्कत हो सकती है, तो मेक श्योर कि आप फॉलो कर लें एंड मैसेज भेज दें मुझे, ताकि मैं आपको ऐसा करता हूँ ना कि जो भी जितने मैसेजेस आते हैं अगर उनका लगता है प्रोफाइल अच्छी लगती है तो मैं उनसे खुद पूछता हूँ कि भाई टेस्ट कैसा हुआ एंड क्या मतलब जो भी नेक्स्ट राउंड होंगी वो सारी चीज़ें तो मैं डिस्कस करता रहता हूँ already. So if you think I can help you so you can ping me. और मैं कहूँगा कि Instagram पे अगर आप रिक्वेस्ट भेजते हो, मैसेज करते हो, तो वहाँ मैं ज़्यादा अवेलेबल रहता हूँ, उसकी नोटिफिकेशन ऑन रहते हैं इस पर, तो मैं आपको वहाँ पर एक्टिव मिल जाऊँगा। तो wish you all the very best guys and looking for your queries and so good luck.